आज के ज़माने में 16 टायरा गाड़ी की मार्केट बहुत ज़्यादा बन चुकी है। जब भी वो गाड़ी लेने वाला होता है अंडर लोड में 16 टायरा सबसे ज़्यादा पासिंग आपको मिल रही है। और दूसरी बात है कि दो गाड़ियाँ यहाँ पर ज़्यादा बिक रही हैं, एक टाटा की है और दूसरी गाड़ी है लेलैंड की। हम आपको रिव्यू करवाने वाले हैं वो ASHOK LEYLAND 4825 HG। इसमें क्या सारी चीज़ें रहती है, दो तरह के यहाँ पर इंजन है, वो कैसे है, क्या माइलेज रहती है, क्या यहाँ पर प्राइस आएगा, टाटा के मुकाबले आपको कितनी सस्ती मिलेगी, वो भी सारी बातें जानेंगे, कितनी लंबाई इसकी मिलती है, कैसे कैसे हम इसका बॉडी का काम करने वाले हैं, वो भी सारी जानकारी आपको यहाँ पर साथ के साथ देते रहने वाले हैं। तो जल्दी से करते हैं इस गाड़ी की वीडियो शुरुआत। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जसपाल सिंह और स्वागत है आपका YouTube channel Gill truck body Samana पर। ASHOK LEYLAND की यहाँ पर ब्रांडिंग रहती है, अवतार सीरीज़ की ये गाड़ी है। अवतार का मतलब क्या है कि इस तरह का जो आप फेशिया देख रहे हो सामने, ये अवतार मॉडल में यहाँ पर ASHOK LEYLAND ने लॉन्च किया था, BS6 में ही यहाँ पर आया है। अगर हम सामने ग्रिल उठाएं तो यहाँ पर मैं आपको सामने दिखाता हूँ, विस्कस फैन यहाँ पर क्लच विस्कस फैन दे दिया है और जो कूलिंग है गाड़ी की वो यहाँ पर सेंटर कूलिंग यहाँ पर रेडिएटर फैन दे दिया है। इस गाड़ी में यहाँ पर दो तरह के इंजन आ जाते हैं, एच सीरीज़ का है, A series का है, वो आपको मैं अंदर जाकर यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। उससे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं, हम गाड़ी में यहाँ पर 4825 HG क्या मीनिंग है इसका। 48 का मतलब है 48 टन की पासिंग, तो वो 48 टन नहीं होता, वो सैंतालीस पाँच सौ के जी की पासिंग होती है, तो उसको 48 बोल देते हैं। 25 का मतलब है कि 250 हॉर्स पावर का इंजन दिया हुआ है, जिसमें आपको 900 न्यूटन मीटर की आपको यहाँ पर हैवी टॉर्क मिल जाती है। एच का मतलब है एच सीरीज इंजन है, जी का मतलब है काउल वेरिएंट, काउल फेशियल ले सकते हो। यहाँ जी के पे यहाँ पर चेंज भी कर सकते हो आप, जिस तरह के आप इनके कंपनी के तीन Cabin आते हैं, एम Cabin, you Cabin और एन Cabin. जो एम Cabin है वो सिंपल Cabin है, उसमें कोई ज़्यादा ज़्यादा कोई आ, सामान नहीं लगा होता। उसके बाद आता है इकोनॉमी प्लस एक थोड़ा सा कंफर्ट Cabin आ जाता है, उसमें you Cabin आता है। और एक सबसे ज़्यादा प्रीमियम Cabin आता है, जैसे टाटा का प्रीमा Cabin आता है तो उस तरह Cabin आता है, उसको बोलते हैं एन Cabin. वो भी आप यहाँ पर तीनों Cabin वहाँ इस गाड़ी में ले सकते हो, प्लस चौथा वेरिएंट है वो काउल भी आप यहाँ पर ले सकते हो। यहाँ पर हेडलाइट्स के लिए पहला ऑप्शन आता था कि हेडलाइट्स यहाँ पर दी होती थी, पर अभी यहाँ पर हेडलाइट्स निकाल दिए। एक सिंगल हेडलाइट्स यहाँ पर मिलती है हेलोजन बल्ब के साथ, इंडिकेटर्स भी यहाँ पर हेलोजन बल्ब के साथ आ जाते हैं, रिफ्लेक्टिंग रहती है, हैवी भी बम्पर है। नोडो ब्रैकेट के साथ आगे जो अटैचमेंट है वो सारी नोडो ब्रैकेट के साथ में बनाई हुई है। मॉड्यूलर फॉर्म यहाँ पर आ चुकी है BS6 में। लेलैंड क्या बोलती है कि जो हमारी छः चक्का गाड़ी है उसकी यहाँ पर स्पेयर पार्ट की चेंजेबिलिटी आप घोड़े तक कर सकते हो। जो 55-25 आ रहा है, 55-30 आ रहा है, उसके साथ आप कंपैरिजन कर सकते हो। मटेरियल जो लगता है वो सेम लगता है, जो मेन मेन पार्ट्स हैं। इस तरह की यहाँ पर मॉड्यूलर फॉर्म यहाँ पर लेलैंड लेकर आई है। और थोड़ी सी एक मेरे को जो अजीब बात लगी है, देखो एयर क्लीनर लगाया है, जो गाड़ी सांस लेती है, 318 सीसी का यहाँ पर हैवी एयर कंप्रेशर लगा हुआ गाड़ी में, पहले के मुकाबले बहुत ज़्यादा बड़ा लगा दिया है। दिक्कत थी लेलैंड में कि कंप्रेशर सही नहीं होता था, अभी BS6 में चेंज किया है। एयर क्लीनर यहाँ है, उसकी असेंबली यहाँ पर अच्छी तरह से फिट की हुई है, नो डाउट यहाँ से भी हम उसको सेफ्टी कर देंगे। बट यहाँ पर जो एयर क्लीनर की जो माउथ इनटेक है तो वो यहाँ से ले रहा है, पर यहाँ पे कोई भी यहाँ पर ग्रिल में जो सामने ग्रिल है उसमें शेक वगैरह नहीं की हो या उसमें यहाँ पर गैपिंग नहीं दी तो फिक्स कर सकी है। तो क्या होता है कि यहाँ से ही वो ले पाएगा। तो मेरे को थोड़ा सा ये फंक्शन थोड़ा सा अजीब लगा है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं यहाँ पे ABC pedals, acceleration totally electronic है। ब्रेक्स की बात करें तो pressure brakes plus ABS brakes आपको यहाँ पर मिल जाएंगे ले पार्ट्स की। और क्लच यहाँ पर तीन सौ पचानवे एम एम का यहाँ पर क्लच दिया हुआ है, हैवी क्लच है, एयर असिस्ट बूस्टेड वाला क्लच दिया हुआ है। और यहीं पर जो सीट्स है वो यहाँ पर आप बैक यहाँ पर पीछे कर सकते हो, अप एंड डाउन कर सकते हो, आगे पीछे कर सकते हो। मैकेनिकल एडजस्टमेंट वाली आपको ड्राइवर सीट मिल जाती है। इस पर आप हम गद्दा वगैरह जब बनाएंगे, बॉडी फैब्रिकेशन Cabin फैब्रिकेशन करेंगे तो अच्छी और हो जाती है। अंदर के पार्ट्स हम ऊपर चलकर बात करेंगे तो यहाँ पर जो साइड मड फ्लैप्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा बाहर निकाले, उनको हम काट कर जैसे टाटा की तरह है वैसे बना देंगे, पूरी शेप में लेकर आएंगे, क्योंकि जो साइड पैनल है उससे ये काफ़ी ज़्यादा हटकर आ रहे हैं, तो इसको हम थोड़ा सा चेंज करना ही पड़ेगा। यहाँ पर आया था ईट्स, तो एग्जॉस्ट आफ्टर ट्रीटमेंट सिस्टम है। यहाँ पर डीओसी, डीपीएफ जो सारे पर्टिकुलेट मैटर्स हैं जो एनवायरनमेंट को पोल्यूट करते हैं वो सारे यहाँ पर अच्छी तरह से यहाँ पर साफ हो जाते हैं रीजनरेशन प्रोसेस के द्वारा। लेलैंड में सबसे ज़्यादा खास बात है बी एस सिक्स में जो उनकी रीजनरेशन प्रोसेस है वो सबसे ज़्यादा जो चेंजेबल टाइम है वो सबसे ज़्यादा चलता है। इनका जो 1.3 मीटर का जो पाइप है, एग्जॉस्ट वाल्व का जो पाइप है वो भी सबसे ज़्यादा छोटा है, ताकि जो हीट का ट्रांसफ़र है वो जल्दी यहाँ पर आ जाता है, तो गाड़ी यहाँ पर हीट नहीं हो पाती। तो यहीं पर बात कर लेते हैं हम आगे जो दोनों एक्सल्स हैं। एक्सल्स की देखो मैं आपको पहले डिटेल में बात करता हूँ, यहाँ पर पांचों एक्सल्स कैसे आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं फ्रंट एक्सल, रिवर्स इलियट टाइप यहाँ पर फ्रंट एक्सल अपने को मिल जाता है, और उसके बाद आ जाता है यहाँ पर सेकंड एक्सल। दोनों ही एक्सल यहाँ पर स्टीयरिंग एक्सल यहाँ पर आ जाते हैं, सात सात टन की यहाँ पर कैपेसिटी के यहाँ पर दोनों एक्सल हैं। और उसके बाद यहाँ पर आ जाता है लिफ्टर एक्सल, सेंटर में यहाँ पर लिफ्टर एक्सल लगा हुआ है, साढ़े बारह टन की कैपेसिटी का, डबल बैलून्स लगे हुए हैं। जैसे ही यहाँ पर अगर गाड़ी हम बंद करते हैं या लिफ्टर एक्सल ऑफ करते हैं तो बैलून्स जो श्रिंक होते हैं बहुत ही स्मूथ तरीके से होते हैं, उनमें जो गैपिंग रहती है, प्रेशर की गैपिंग है, वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होती है। उसमें यहाँ पर कोई यहाँ पर ज़्यादा मैं वो झटका नहीं देती, जैसे पहले कई गाड़ियाँ में यहाँ पर आया था वहाँ पर झटका मारती थी, तो वो यहाँ पर अभी निकल चुका है। और जो एक्सल है वो वी टाइप यहाँ पर वेंट डला हुआ है। तो उसके बाद जैसे ही हम यहाँ पर एक्सल उठाएंगे तो वहाँ पे आप देखिए बिल्कुल स्मूथ तरीके से एक्सल उठ रहा है, कोई यहाँ पर ज़्यादा गाड़ी को यहाँ उठाने में यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं आ रही है, क्योंकि चौंतीस टन का यहाँ पर पेलोड भी ये गाड़ी यहाँ पर लेकर जाएगी। और उसके बाद आ जाता है फोर्थ एक्सल, जो कि ड्राइव एक्सल है, फुली फ्लोटिंग टाइप यहाँ पर ड्राइव एक्सल यहाँ पर रहता है। डिफरेंशियल बहुत ज़्यादा हैवी दिया हुआ है, लेलैंड का सबसे ज़्यादा हैवी डिफरेंशियल इस गाड़ी में है। गियर बॉक्स भी यहाँ पर हैवी है, नाइन स्पीड का यहाँ पर हैवी गियर बॉक्स लगा हुआ है। और उसके बाद आता है लास्ट एक्सल, जो कि है फिफ्थ एक्सल, जो कि डमी एक्सल है।
पीछे जो टेंडम वेट है दोनों एक्सल्स का वो 21 टन का यहाँ पर मिल जाता है। गाड़ियाँ यहाँ पर आपको 28 फीट वेरिएंट, 30 फीट और 32 फीट वेरिएंट में आ रही हैं। तीन तरह के डेक लेंथ इस गाड़ी में यहाँ पर आ रहे हैं। और ध्यान रखने वाली बात है कि तीनों वेरिएंट में आपको सिंगल व्हील बेस मिलेगा। छियासठ सौ एम एम का यहाँ पर व्हील बेस मिलने वाला है, वो चेंज होता है, फिर पीछे से जो चेसिस है वो एक्सटेंड हो जाती है। 48 लीटर का यहाँ पर आपको एडब्ल्यू टैंक मिल जाता है, यूरिया टैंक मिल जाता है। बैलून्स की जो शिफ्टिंग है वो बहुत ज़्यादा शानदार यहाँ पर की हुई है। और यहीं पर बात कर लेते हैं हम गाड़ी में यहाँ पर सस्पेंशन। ऑप्शनल में आप यहाँ पर स्लिपर एंडेड सस्पेंशन भी ले सकते हो या यहाँ पर एनआर सस्पेंशन भी यहाँ पर इस गाड़ी में यहाँ पर ले सकते हो, वो आपकी खुद की चॉइस रहती है। यहाँ पर आपको मल्टी लीफ स्प्रिंग्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और आगे अगर मैं सस्पेंशन की बात करूँ, जो आगे यहाँ पर दोनों एक्सल्स दिए हुए हैं वहाँ पर आपको पैराबोलिक आप ऑप्शन में ले सकते हो, पर अभी इस गाड़ी में यहाँ पर वो सेमी इलिप्टिकल लीफ स्प्रिंग्स आपको मिल जाएंगी। चेसिस की बात करें तो चेसिस साढ़े आठ एम एम की थिकनेस के साथ यहाँ पर चेसिस बनाई हुई है, यू टाइप कंस्ट्रक्शन की हुई है, plus bolting plus riveting construction के साथ क्रॉस मेंबर्स डाले हुए हैं। क्रॉस मेंबर्स की जो प्लेसमेंट है बहुत स्लीक ढंग से की हुई है। लेलैंड में सबसे ज़्यादा खासियत है कि लेलैंड जो अपनी गाड़ियां बनाता है मजबूत बहुत होती है। टाटा के मुकाबले इस चेसिस का कर्व वेट भी यहाँ पर हैवी है। मैंने कर्व वेट भी करवाया था, उसका मैं आपको यहाँ पर लिंक दे रहा हूँ, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हो। पचानवे सौ के जी, साढ़े नौ टन की ये खाली चेसिस यहाँ पर आई हुई है। उसमें जो डीजल है वो 40 लीटर के आसपास डीजल, कुछ ज़्यादा नहीं है अभी, इतना वेट हो चुका है, डीजल तो नहीं ज़्यादा भरा होगा गाड़ी, वो खाली डीजल टैंकी के साथ है। 28 फीट वेरिएंट में आपको यहाँ पर जो स्पेयर टायर है वो अंदर मिलेगा, 30 फीट में ही यहाँ पर बाहर मिलता है। थोड़ा सा दिक्कत आती है यहाँ पर खोलने में। प्रेशर टैंकी है वो सारी यहाँ पर अंदर फिटेड की हुई है ताकि जो साइड की स्पेस है वो यहाँ पर काम में आ सके। जो यहाँ पर एक्सल लगा हुआ है, सिंगल स्पीड हाइपर गियर्स वाला एक्सल बहुत ज़्यादा शानदार है, यूनिवर्सल शाफ्ट है, वो बहुत ज़्यादा अच्छे से काम कर रही है। प्लस यहीं पर आ जाता है कनेक्टर साइड डीजल टैंक, 375 लीटर की कैपेसिटी का यहाँ पर डीजल टैंक मिल जाता है, जिसमें आपको यहाँ पर टेलीमेटिक्स मिल जाते हैं, एंटी फ्यूल थेफ्ट सिस्टम मिल जाता है। iGen-6 के यहाँ पर टेलीमेटिक्स आपको लेलैंड के काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल करते हैं, गाड़ी की जो मेंटेनेंस है, रख रखाव है, उसमें काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल कर देते हैं। और दो बैटरीज यहाँ पर मिल जाती है, बारह बारह वोल्ट की कट ऑफ स्विच है, टी के का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से आप भरवा सकते हो। और जो सारे फ्यूज़ बॉक्सेज हैं, ई डी सी है, वी डी सी है गाड़ी के, वो सारे यहाँ पर रहते हैं। जो टायर साइज़ यहाँ पर आपको कंपनी देती है two ninety five slash ninety आठ ट्वेंटी के रेडियल ट्यूब टायर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। ऊपर चढ़ने के लिए यहाँ पर आप आसानी से यहाँ पर ऊपर चढ़ सकते हो। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ इंजन कैसा है, इंजन साउंड कैसी है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ।
यहाँ पर आ जाता है इंजन की जो डिस्प्लेसमेंट दी हुई है, ढाई सौ हॉर्स पावर इंजन है, नौ सौ मीटर न्यूटन मीटर की टॉर्क दी हुई है, काफ़ी अच्छी पावर है। और मैं जब ये गाड़ी चलाई है बहुत ज़्यादा स्मूथ चलती है। एक्सीलेशन जब हम दबाते हैं दोस्तों, चेसिस की बात है, जब लोड गाड़ी होगी तो यहाँ पर चेंजेस होंगे, क्योंकि पैंतीस टन का जब लोड लेकर ये गाड़ी आएगी, कैसे यहाँ पर ग्रेडियंट लोड्स यहाँ पर होंगे, ग्रेडियंट रोड्स होंगे या प्लेन रोड होंगे, उस टाइम देखो फर्क पड़ सकता है। पर चेसिस की बात है तो बहुत ज़्यादा स्मूथ है, क्योंकि नई गाड़ी है, नया इंजन है, सब नया गियर लगा हुआ है और नाइन स्पीड का यहाँ पर गियर बॉक्स लगा हुआ है, क्रॉलर गियर भी यहाँ पर साथ में लगा हुआ है, रिवर्स गियर भी यहाँ पर है, हैवी ड्यूटी वाला गियर बॉक्स है। और मेन बात है यहाँ पर केबल शिफ्टिंग है, गियर रॉड्स वगैरह निकाल दिए हैं यहाँ पर देखते हो, प्रेशराइज एयर असिस्ट बूस्टर के साथ यहाँ पर क्लच आता है और गियर देख सकते हो हैवी गियर यहाँ पर मिल जाता है। इंजन की बात करें, स्पेसिफिकली इंजन गाड़ी का यहाँ पर दिल होता है। ASHOK LEYLAND की गाड़ियों में दो तरह के इंजन आ रहे हैं, एच सीरीज और A series. एच सीरीज का इंजन फोर वाल्व का यहाँ पर है, सिक्स सिलेंडर इंजन है, नौ सौ न्यूटन मीटर की टॉर्क देता है, ढाई सौ हॉर्स पावर का यहाँ पर एच सीरीज का इनबिल्ट ASHOK LEYLAND का यहाँ पर इंजन है। थोड़ा सा मैं आपको साउंड टेस्ट करवाता हूँ कैसी साउंड है इस इंजन की। जैसे ही हम एक्सीलेट करेंगे आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, कूलिंग फंक्शन बहुत ज़्यादा बढ़िया कर दिया है इस इंजन में, क्योंकि जो रेडिएटर फैन है वो विस्कस फैन दे दिया है, क्लच विस्कस फैन दे दिया है, प्लस सेंटरिंग कर दी है। माइलेज की बात करें तो इस गाड़ी में यहाँ पर आपको साढ़े तीन से चार की माइलेज आपको आसानी से यहाँ पर ये गाड़ी दे देती है। हीटिंग की बात करें तो हीट यहाँ पर रोकता है, यहाँ पर फोम लगा हुआ है, पॉपुलेटेड फोम लगा हुआ है, बोनट है वो गर्म ना हो, हीट अंदर ना आए। कैबिन जब हम बनाएंगे तो यहाँ पर खुला डुला कैबिन बनता है, कोई परेशानी नहीं आती, आराम से दो बंदे आराम से रात को यहाँ पर सो सकते हैं, ड्राइवर प्लस को ड्राइवर, और बात कर लेते हैं। यहाँ पर जो प्राइस टैग पड़ा है इकतालीस लाख पचास हज़ार रुपया, अट्ठाईस फीट वेरिएंट का, अपोलो टायर्स लगे हुए हैं गाड़ी में। और रही बात, अगर आप गाड़ी थोड़ी सी बड़ी वाली लेते हो तो थोड़ा सा प्राइस बढ़ेगा। टाटा के मुकाबले ढाई लाख रुपया सस्ता है। टाटा की गाड़ी जो पड़ती है वो तरतालीस नब्बे चौवालीस लाख के आसपास पड़ती है, ये पड़ रही है इकतालीस पचास की, forty one point fifty lakh rupees. Tata की बात करें तो forty four, near about forty four lakh rupees आ जाती है, only about the chassis price. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इंटरेस्टिंग लगी हो, आपने नया कुछ सीखा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं मिलता हूँ आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।